नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में। क्या आपको पता है अनार के इस लाल फूल से डाइबिटीज को नेचुरली कंट्रोल किया जा सकता है? दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारी YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। वैसे तो अनार के फायदों के बारे में जितना कहेंगे उतना ही कम है, लेकिन आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि इसके बीजों में ही नहीं, अनार के छिलकों में भी बहुत सारे गुण होते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो अनार के फूल के मदद से आप बिना साइड इफेक्ट के नैचुरल तरीके से ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में कर सकते हैं। इस फूल में एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल रिवर्सर होता है, जो डाइबिटीज होने पर जो हेल्थ संबंधी प्रॉब्लम होते हैं उसके संभावना को कम करने में आपकी मदद करता है। 2008 में डाइबिटीज ओबेसिटी एंड मेटाबॉलिज्म के जर्नल में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार अनार के फूल में PPAR alpha gamma activator properties होते हैं, जो फैटी एसिड अपटेक और oxidation, inflammation and vascular function को नियंत्रित करके ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं। यहां तक कि अनार के फूल का इस्तेमाल आयुर्वेदिक दवाइयों के साथ यूनानी इलाज में भी किया जाता है। दोस्तों, ये तो सभी जानते हैं कि अनियंत्रित डाइबिटीज से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होने की संभावना बनी रहती है, जिसके कारण ब्रेन सेल्स को नुकसान पहुंचता है। लेकिन अनार के, के सेवन से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के खतरे को कुछ हद तक कम किया जा सकता है और इससे ब्रेन फंक्शन भी बेहतर तरीके से काम करते हैं। 2011 के अध्ययन के दौरान ये पता चला कि इससे याददाश्त रखने की शक्ति बढ़ती है। अब जानते हैं कि इसका आप कैसे करें इस्तेमाल। अध्ययन के अनुसार डायबिटिक इसका सेवन एंटी डायबिटिक मेडिकेशन के रूप में कर सकते हैं, जो कॉग्निटिव फंक्शंस को बेहतर बनाता है। अगर आपके डाइबिटीज बॉर्डर लाइन में है तो आप अपने डाइट में अनार का कच्चा फूल ले सकते हैं, लेकिन आपको अगर कोई साइड इफेक्ट महसूस हो रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लेनी चाहिए। तो दोस्तों, आप भी अनार के फूल का प्रयोग करके अपनी डाइबिटीज को नेचुरल तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।